नमस्कार दोस्तों, मैं निशांत एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने नया वीडियो लेकर। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं फाउंटेन पेन क्लीनिंग की। दोस्तों फाउंटेन पेन चाहे कितना भी महंगा हो, लेकिन अगर कुछ टाइम तक आपने उसको बिना अटेंड किए हुए रख दिया तो उसके अंदर इंक का पिगमेंट जो होते हैं ना वो जम जाते हैं और फाउंटेन पेन नहीं चलता। देखिए इसके अंदर इंक है लेकिन ये चल नहीं रहा है। तो दोस्तों जो सबसे पहला काम हमें फाउंटेन पेन क्लीनिंग में करना है वो सिंपल, आप एक वाटर का बाउल लीजिए और फाउंटेन पेन को कुछ सेकंड तक उसके अंदर डिप कर दीजिए। कुछ सेकंड ही डिप करना है आपको, उसके बाद निकालिए, क्लीन कीजिए और क्लीन करने के बाद उसको चला करके देखिए तो फाउंटेन पेन आपका 90% चल जाएगा। तो ये देखिए इसके अंदर मैंने कुछ सेकंड ही इंक इसका डुबोया है लेकिन ये चलने लगा है, लेकिन अभी भी पूरा अच्छी तरीके से नहीं चला है। तो इसका मतलब मैंने काफ़ी कम टाइम के लिए डुबोया है। तो दूसरा काम आप कर सकते हैं कि बाउल लीजिए और बाउल के अंदर पूरा का पूरा सेक्शन निकाल करके आप डाल दीजिए। तो उससे क्या होगा कि जो आपकी इंक है और पिगमेंट उसके अंदर चिपके हुए हैं वो लूज़ हो जाएंगे और फाउंटेन पेन आपका चलने लगेगा। तो यहाँ पे मैंने सेक्शन लिया है ये, और इस सेक्शन को मैं इसके अंदर डुबो कर रख देता हूँ और काफ़ी टाइम तक छोड़ देता हूँ, कम से कम आधा घंटा तक। मैं नॉर्मल वाटर में, आपको गर्म करने की ज़रूरत नहीं है फाउंटेन पेन को, नॉर्मल वाटर के अंदर आप इसको रख करके छोड़ दीजिए। क्लीन करने के बाद वाटर के अंदर आधा घंटा सेक्शन डुबोने के बाद आई थिंक अब फाउंटेन पेन पूरा क्लीन हो गया है और अब चला करके देखते हैं कैसा चलता है। और यहाँ आप देख सकते हैं अभी सारी सारी प्रॉब्लम दूर हो गई हैं, जो कि इसके अंदर इंक सूख चुकी थी, उसके पिगमेंट लूज हो गए हैं और अब जो है फ्लोइंग करने लगे हैं। तो now it is working fine. तो अब ये बहुत ही अच्छे तरीके से चल रहा है, कोई प्रॉब्लम अब मुझे लग रहा है कि इसके अंदर नहीं आने वाली है। तो एक तो आप ध्यान रखिएगा कि जब भी आप अपने फाउंटेन पेन को रखें तो अच्छे से क्लीन करके रखें और उसके बाद ही आप उसको स्टोर कीजिए। तो दोस्तों दो तरीके हमने देख लिए हैं, अगर इन दो तरीकों से भी काम ना चले तो तीसरा तरीका आपको क्या करना है, आपको डीप क्लीनिंग की तरफ जाना पड़ेगा। तो डीप क्लीनिंग करने के लिए आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि आपका निब और फीड सिस्टम किस तरीके का है। आपका प्रेस फिट नीब और फीड सिस्टम है या फिर स्क्रूड नीब सिस्टम है, तो वो आपको पता होना चाहिए। जैसे यहाँ मेरे पास दो एग्जाम्पल हैं, ये press fit nib nib feed system है और ये है आपका स्क्रूड फीड सिस्टम। तो दोस्तों इसके लिए डीप क्लीनिंग के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, निब और फीड सिस्टम को आपको निकालना पड़ेगा। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ कैसे आपको निकालना है और उसके बाद आपको क्या करना है। सबसे पहले आप पकड़िए और हो सके तो आप अपने पहले सेक्शन को आधा घंटा पानी के अंदर डुबो कर कर रखिए। उससे क्या होगा कि इंक का जो इसके अंदर फंसी हुई है, पिगमेंट जमे हुए हैं, वो लूज हो जाएंगे और आपका निब फीड सिस्टम सेक्शन से थोड़ा सा लूज हो जाएगा। और उसके बाद आपको निब को इस तरीके से पकड़ना है और ऐसे इसको धीरे धीरे आप जो है निकालने की कोशिश कीजिए। तो ये देखें यहाँ पे ये पूरा निब और फीड सिस्टम मेरा निकल गया है। इसको अब मुझे क्या करना है, वाटर लेना है और वाटर के अंदर इस तरीके से डाल देना है। दूसरा मैं निकाल के आपको दिखाता हूँ। ये देखिए मेरे पास जो है ये है पार्कर फ्रंटियर और इसमें आपको स्क्रूड है तो आपको घुमाना पड़ेगा। देखिए घुमा दिया, आराम से घूम गया है ये। इस तरीके से घूमने के बाद पूरा जो है निब और फीड इसका भी निकल गया है। तो देख सकते हैं आप, इन दोनों को भी आपको वाटर के अंदर डाल करके छोड़ देना है। डीप क्लीनिंग को क्या करना है, आपको अपना फीड सिस्टम ऐसे लीजिए और एक यूज ब्रश से धीरे धीरे उसको जो है पूरा क्लीन कर दीजिए। निब को भी निकाल लीजिए और निब को भी इस तरीके से पूरा क्लीन कर दीजिए। तो ये आपको करना है और फिर उनको सुखा करके दोबारा से लगा देना है। तो दोस्तों लास्ट में आपको करना है क्या है कि एक इस तरह की कॉपर की पतली सी स्ट्रिप लीजिए, बहुत पतली पतली स्ट्रिप आती है निब को क्लीन करने के लिए, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। या आप घर में अगर ब्लेड पड़ा है पुराना वो भी कर, कर सकते हैं, लेकिन जो आपके महंगे निब हैं उनके साथ ब्लेड का इस्तेमाल मत कीजिएगा, वो ख़राब कर सकते हैं। इस तरह की कॉपर की स्ट्रिप लीजिए, वो आपके निब को बचा के रखेंगे। जो डैमेज होना होगा वो इस स्ट्रिप को हो जाएगा, आपका निब जो है महंगा निब बचा रहेगा। तो इस तरीके से आप जो है ये देखिए, इस तरीके से आप इनको क्लीन कर सकते हैं। तो आपका निब भी क्लीन हो जाएगा, फीड आपका क्लीन हो गया, तो आपका जो FOUNTAIN PEN है वो रेडी टू गो है। तो इस तरीके से आप अपने फाउंटेन पेन्स को क्लीन कर सकते हैं, डीप क्लीन कर सकते हैं और 99% आपका FOUNTAIN PEN चलने लगेगा अगर कोई प्रॉब्लम उसके साथ में इंक फ्लो में है तो। अगर कोई और टेक्निकल प्रॉब्लम है तो बात दूसरी है। तो दोस्तों ये था मेरा वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मैं इसी तरीके से आपके लिए नए नए वीडियो लेकर के आता रहूँगा। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।